हेलो दोस्तों, मैं Rakesh Roshan learn tech to tech channel से, और ये मेरा Data Structure का नेक्स्ट video है जिसमें आज हम लोग देखेंगे types of binary tree. Binary tree कितने टाइप्स के होते हैं। पर मैं यहां पर आपको बता दूं कि ये जो है काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जनरली एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए इस video को स्टार्ट करने से पहले जस्ट मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल है जरूर क्लिक करें, जिससे मेरे जितने भी नए वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इससे पहले के video में मैंने आपको बताया था कि binary tree क्या होता है और binary tree के प्रॉपर्टीज के बारे में आपको बताया था। अब इस video में हम लोग देखेंगे types of binary tree. तो अगर हम binary tree के टाइप्स की बात करें तो चार तरह के binary tree होते हैं, जिसमें से पहले को हम बोलते हैं Rooted Binary Tree, दूसरा होता है full binary tree, तीसरा होता है complete binary tree और चौथा होता है Perfect Binary Tree. और यहां पर मैं आपको बता दूं कि अगर इन सारे टाइप्स को अगर आप देखेंगे तो बहुत ही माइनर डिफरेंस है और कई बार इनमें कंफ्यूजन रहता है बच्चों को। और मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि complete binary tree क्या है, Perfect Binary Tree क्या है, full binary tree क्या है, या फिर फुल और complete binary tree में क्या डिफरेंस है। तो इस तरह के क्वेश्चन जनरली आते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं Rooted Binary Tree. तो Rooted Binary Tree क्या होता है? जिस binary tree में रूट हो, रूट नोड हो, उसे हम Rooted Binary Tree बोलते हैं। ठीक है, तो यहां पर जैसे लिखा हुआ है कि हैविंग ए रूट नोड, ठीक है, आपके binary tree में रूट नोड होना चाहिए जो कि जनरली होता है। ठीक है, और दूसरा क्या है, every node has at most two children, हर एक नोड के ज्यादा से ज्यादा दो चिल्ड्रेन होने चाहिए। तो इसका मतलब यह है कि अगर आपके पास कोई binary tree है तो उसको आप Rooted Binary Tree भी बोल सकते हैं, अगर किसी नोड को आप रूट नोड मान के चल रहे हैं। जैसे यहां पर एक एग्जाम्पल है, आप देख सकते हैं, वही सेम एग्जाम्पल है जहां पर एक रूट नोड है और रूट नोड में कौन सा एलिमेंट है, ए है। ठीक है, उसके बाद इसके दो चाइल्ड हैं, फिर बी के दो चाइल्ड हैं और सी के एक चाइल्ड है। तो इसे हम Rooted Binary Tree बोलेंगे। वैसे अगर आप देखिएगा तो सभी binary tree को हम Rooted Binary Tree बोल सकते हैं जिसमें रूट नोड है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, full binary tree. तो चलिए देखते हैं full binary tree क्या होता है। तो full binary tree क्या बोलता है कि every node has either zero और टू चिल्ड्रेन।
बोल रहा है कि हर एक नोड का या तो दो चिल्ड्रन होने चाहिए या एक भी चिल्ड्रन नहीं होने चाहिए। मतलब अगर कोई binary tree है और उसमें किसी नोड का एक चिल्ड्रन है, किसी भी नोड का अगर एक चिल्ड्रन है तो उसको आप full binary tree नहीं बोल सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं ए है, ठीक है, इसके दो चिल्ड्रन है बी आर सी, उसी तरह बी के दो चिल्ड्रन है डी आर ई, और उसी तरह ई के भी दो चिल्ड्रन है डी एंड ई। या फिर यहां पर आप कुछ और नाम ले सकते हैं एफ जी, तो यहां पर मैंने एफ जी ले लिया, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि हर एक नोड का या तो दो चिल्ड्रन है या फिर बिल्कुल भी नहीं है। तो ऐसे Tree को हम यहां पर full binary tree बोलेंगे। क्लियर है? अब उसके बाद आते हैं complete binary tree. तो चलिए देखते हैं complete binary tree किसको बोलते हैं। complete binary tree और full binary tree, इसमें बहुत ही माइनर डिफरेंस है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। In complete binary tree every level except the last is completely filled. मतलब लास्ट वाला लेवल को छोड़ दीजिए, मतलब Tree का जो सबसे लास्ट लेवल है उसको छोड़ दीजिए, उसके ऊपर सारे नोड होने चाहिए, मतलब उसके ऊपर का जो पूरा लेवल है वो कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। तभी हम उसे क्या बोलेंगे, complete binary tree. पर उसके साथ एक चीज और है कि and all nodes in the last level filled from the left. और जो सबसे लास्ट लेवल हो वो लेफ्ट साइड से फिल्ड हो, ऐसा ना हो कि लेफ्ट साइड में दो तीन नोड छोड़ के तब जाके बाकी नोड हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तभी हम उसे complete binary tree बोलेंगे। अब इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे तो ज्यादा क्लियर होगा। जैसे यहां पर आप देख सकते हैं ए है, ए के दो चिल्ड्रेन है, बी के दो चिल्ड्रेन है और ई के भी दो चिल्ड्रेन है, ठीक है। यहाँ पर ई के भी दो चिल्ड्रेन है, तो इसको हम एफ कर देते हैं, इसको हम जी कर देते हैं। तो ये आपका जो है complete binary tree नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये वाला लेवल चलिए कंप्लीट है ए, उसके बाद बी आर सी ये भी कंप्लीट है। अगर इस वाले लेवल में जाएंगे तो देखिए डी आर ई है, पर इधर जो है एलिमेंट नहीं है, सी के दोनों चाइल्ड गायब है, ठीक है। तो ये complete binary tree नहीं होगा। तो complete binary tree कौन सा होगा? जैसे ये जो है ये complete binary tree है, जैसे ए है फिर इसका दोनों चाइल्ड है, ठीक है, उसके बाद बी का दोनों चाइल्ड है। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये वाला लेवल भी कंप्लीट है, ये वाला लेवल भी कंप्लीट है, और जो लास्ट वाला लेवल है वो लेफ्ट साइड से फील्ड है, ठीक है, वो क्या है, लेफ्ट साइड से फील्ड है। तो ये आपका क्या हो गया, complete binary tree हो गया। अब हम एक एग्जांपल और लेते हैं। जैसे अगर आपका complete binary tree है तो क्या होना चाहिए, जैसे इसके दो हो गए चाइल्ड, ठीक है, उसके बाद इसके भी मान लीजिए दो चाइल्ड हो गए, ठीक है। और ये आपका अगर लास्ट लेवल नहीं है तो इसके भी दो चाइल्ड होने चाहिए, ठीक है। फिर अगर ये अगर लास्ट लेवल है तो आपका लेफ्ट साइड से ऐसे फील होना चाहिए, ये आपका ऐसे लेफ्ट साइड से फील होना चाहिए। हो सकता है कि इसका एक ही चिल्ड्रन हो, ठीक है, बट ये लेफ्ट साइड से इस तरीके से फील्ड होना चाहिए लास्ट वाला लेवल, और लास्ट वाला लेवल के ऊपर ये सारे एलिमेंट होना चाहिए, इसमें से कोई भी मिसिंग नहीं होना चाहिए, तभी हम उसे क्या बोलेंगे, complete binary tree बोलेंगे। क्लियर है, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं Perfect binary tree. तो चलिए देखते हैं Perfect binary tree क्या होता है। तो Perfect binary tree में क्या होता है, every internal node has exactly two child node. जितने भी इंटरनल नोड हैं, जितने भी इंटरनल नोड हैं सभी के दो चाइल्ड होने चाहिए, ठीक है, ये कंपलसरी है Perfect binary tree में। उसके बाद नेक्स्ट है all the leaf nodes are at the same level. जितने भी लीफ नोड हो वो सभी सेम लेवल में होने चाहिए, ठीक है, तभी हम उसे Perfect binary tree बोलेंगे। और जितने भी इंटरनल नोड हैं उनके एग्जैक्टली दो चाइल्ड होने चाहिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ये जो Tree है ये आपका Perfect binary tree है। क्यों है? क्योंकि यहां पर आप देख सकते हैं इस नोड के भी दोनों चाइल्ड हैं, ठीक है, ए के दोनों चाइल्ड हैं बी एंड सी, उसी तरह बी के भी दोनों चाइल्ड हैं, सी के भी दोनों चाइल्ड हैं, और जितने भी लीफ नोड हैं वो एक लेवल में हैं, सभी लीफ नोड, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे हैं डी ई एफ जी, यहां पर कोई भी छूट नहीं रहा है, एक भी मिसिंग नहीं है, ठीक है। तो यहां पर एक तो सारे इंटरनल नोड के एग्जैक्टली दो चिल्ड्रेन हैं और जितने भी लीफ नोड है वो सभी एक लाइन में हैं, ठीक है। तो इस तरह के binary tree को आप क्या बोलेंगे, Perfect binary tree. जैसे आप ये देख सकते हैं ये Perfect binary tree नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पर ए है, बी है, सी है, ठीक है, पर यहाँ पर जितने भी लीफ नोड है वो एक लेवल में नहीं है। ये दो लीफ नोड यहाँ पर है और ये एक लीफ नोड इसके ऊपर है, तो इसका मतलब ये Perfect binary tree नहीं है। तो ये परफेक्ट कब बनेगा? अगर इसका भी लेफ्ट नोड हो जाएगा और इसका भी राइट नोड हो जाएगा, ठीक है, तभी हम इसे Perfect binary tree बोलेंगे। तो इस तरह से आपने देखा कि कितने तरह के binary tree होते हैं। पहला आपका होता है Rooted binary tree, दूसरा होता है full binary tree, तीसरा होता है complete binary tree और चौथा होता है Perfect binary tree. तो चलिए फ्रेंड, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लिया और बगल में जो बेल है उसे जरूर क्लिक करें, जिससे मेरे जितने भी नए वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you and good bye.